भट्टू उप तहसील के तालाबंदी के छठवें दिन बनमंदोरी से ग्रामीण ट्रैक्टरों के काफिले के साथ धरने को समर्थन देने पहुँचे। भट्टू उप तहसील के तालाबंदी के छठवें दिन सोमवार को बनमंदोरी से ग्रामीण विशाल ट्रैक्टरों के काफिले के साथ धरने को समर्थन देने पहुँचे। गाँव बनमंदोरी के किसान सैकड़ों वाहनों के जत्थे में सवार होकर धरना स्थल पर पहुँचे और उन्होंने गाँव भट्टू कलां भट्टू मंडी से रोड शो निकालकर सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। ढोल नगाड़ों व नारेबाजी करते हुए किसानों का यह बहुत बड़ा जत्था दोपहर को भट्टू उप तहसील में चल रहे धरना स्थल पर पहुँचा, जहाँ पर इस जत्थे का फूल बरसाकर स्वागत किया गया। किसानों ने एकजुट होकर एक स्वर में कहा कि जब तक सेम की समस्या का समाधान नहीं होता, यह धरना प्रदर्शन लगातार जारी रहेगा। भट्टू कला उप तहसील की तालाबंदी नहीं खुलेगी और किसान हर संघर्ष को तैयार है। गाँव बनमंदोरी के सरपंच प्रतिनिधि भीम सिंह माचरा ने कहा कि सेम की समस्या को लेकर चल रहे धरने में हर संघर्ष में किसानों का पूरा साथ रहेगा। धरने में पूर्व विधायक बलवान सिंह दौलतपुरिया, कांग्रेस नेता नेता कृष्णा पूनिया, खंड भट्टू कला सरपंच एसोसिएशन प्रधान चंद्रमोहन पोटलिया, युवा कांग्रेस नेता आनंद आनंदवीर गिल्लाखेड़ा ने भी संबोधित किया। इस धरने में यहाँ के आयोजक कमल बिस्ला ने सभी का स्वागत किया और कहा कि धरन इस धरना के दौरान जो किसान पहुँच रहे हैं वे अपनी हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, क्योंकि उनकी सेम की समस्या काफ़ी लंबे समय से है और इस समस्या के निजात के लिए प्रशासन द्वारा कोई कदम नहीं उठाया गया है। इस पर मजबूरन उन्होंने यहाँ तालाबंदी करके इस प्रदर्शन को और तेज किया है। उन्होंने कहा कि उन्होंने सात दिन का अल्टीमेटम दिया हुआ है। प्रशासन ने अगर इस सात दिन में कोई कदम नहीं उठाया तो उनका यह भूमि सुधार आंदोलन और तेज होगा, जिसकी जिम्मेवारी सरकार की होगी। और इसको लेकर किसानों में ज़बरदस्त आक्रोश है सरकार के प्रति, क्योंकि सरकार द्वारा इस ओर अभी भी कोई कदम नहीं उठाए गए हैं, जिसको लेकर बार बार किसान अपनी आवाज़ बुलंद किए हुए हैं। किसानों की इस आवाज़ को सुनने को लेकर किस यहाँ सरकार के अधिकारियों को आना चाहिए और उनके द्वारा क्या गतिविधि चल रही है उसको लेकर पूरा लेखा जोखा यहाँ प्रस्तुत किया जाना चाहिए। और उन्होंने कहा कि जब तक खेतों में पाइपलाइन बिछने को लेकर सामान नहीं पहुंचेगा और उनका उनकी सुनाई नहीं होगी, तब तक वे उप तहसील को लगाए गए ताले को नहीं खोलेंगे और यहाँ पर इस उप तहसील कार्यालय के आगे धरना जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि यहाँ पर भट्टू कला में इस उप तहसील को तालाबंदी जारी रहेगी। इस दौरान सैकड़ों के तादाद में पहले से ही यहाँ महिलाएं मौजूद रही। इसके अलावा ग्रामीणों का भारी जन सैलाब यहाँ उमड़ा। इस दौरान पूर्व विधायक बलवान सिंह दौलतपुरिया व कांग्रेस की कृष्णा पूनिया, आनंदवीर गिल्लाखेड़ा, धर्मवीर गोरछिया सहित अनेक वक्ताओं ने भी अपने पूरे जोश के साथ इस धरने को संबोधित किया। वहीं यहाँ पर उपस्थित कलाकारों ने इस कार्यक्रम में समा बांधा और अपने भजनों और गीतों के माध्यम से वातावरण पूरा मनोरंजन में कर दिया गया। इस दौरान अनेक लोग मौजूद रहे।